हम सब जानते हैं कि कैसे अतीत में भारत ग्लोबल ग्रोथ को बढ़ाने वाली एक पॉजिटिव फोर्स था कैसे भारत के आइडिया भारत के इनोवेशन्स भारत के प्रोड़क्स ने सदियों तक दुनिया पर अपना प्रभाव छोड़ा था लेकिन समय बढ़ला भारत ने गुलामी का लंबा कालखन देखा और हम पिछड़ते चलेगे इंडिस्ट्रियल रिवलुशन के समय भी भारत गुलाम था गुलामी के कारण हम अउद्योगी करंतियों का फायदा नहीं उठा पाए वो समय भारत के हाथ से निकल गया लेकिन हैं हमें आजाद हुए 75 साल हो गए है और इसलिए अब हम कमर कसकर तयार है कि प्रेंट के लिए जो स्किल सेट चाहिए जो इंफ्रसक्टर चाहिए उस पर भारत बहुत तेजी से काम कर रहा है बीते दसक के दौरान मुझे कितने ही ग्लोबल प्लेटफॉर्म से जूड़ने काउसर मिला है कि मैं दुनिया भर में जी ट्वेंटी और जी सेवन के समयलों का हिस्सा रहा हूं कि दस दिन पहले ही मैं आशियान समीट के लिए लाउस में था आपको जानकर अच्छा लगेगा कि लगवग हर समीट में भारत के डिजीटल पब्लिक इंफ्रसक्टर की सिमाल ऑल्रोमर बैठे है कि मुझे पहले भी उनसे काफी विचार थे चर्चा किने का मौका मिला है। में उसे बहुत चर्चां पैस में अमेरिका में भी इनसे मिला हमारी चर्चाओ के दौरान कौल ने भारत के ऑद्जीटल इंफ्रक्टर्य चर्टեस संब बहुत तारिफ की है बड़ी बड़ी समिट में इसी तरह लोगों को हैरानी होती है कि भारत ने इतना सांदार DPI कैसे विख्षित कर लिया फ्रेंड्स इंटरनेट के दौर में भारत के पास फर्स बूवर का एडवांटेज नहीं था जिन देशों के पास एडवांटेज था बहाँ प्राइवेट प्लेटफॉर्म्स ने प्राइवेट इनोवेशन ने डिजिटल स्पेस को लीड किया इससे निश्चीत रुप से एक नई क्रांती दुनिया में आई लेकिन उसके लाप का दाइरा सिमिती था जबकि भारत ने एक नया मोडल दुनिया को दिया है भारत ने टेक्नोलोजिक डमोकराइज करके डिजिटल पब्लिक इंफ्रासेक्टर का नया रास्ता दुनिया को दिखाया है आज भारत में सरकार एक प्लेट्फॉर्म बनाती है और उस पर आखो नए इनोवेशन्स होते हैं हमारी जंदन आधार और मोबाइल की जैम कनेक्टिविटी सर्विसीज की फास्टर और लिकेट फुरी डिलिवरी का एक बहतरिन सिस्ट्रेम बन गया है आप हमारा यूपी आई देखिया है इस पर फिंटेक का एक नया विस्तार भारत में हुआ है यूपी आई के कारण आज हर रोच फाइव हंडेड मिलियन से ज्यादा के डिजिटल टांजेक्शन हो रहे हैं और इसको ड्राइव करने वाले कोई कार्पोरेट्स नहीं है बलक पी एम गतिशक्ति प्लेटों एक और उदाण है पी एम गतिशक्ति को हमने इंफ्रास्तित्य प्रोजेस के निर्माण में जो साइलोस आती थे उसको दूर करने के लिए बनाया था आज हमारे लोजिस्टिक एको सिस्टिम को ट्रांस्फॉर्म करने में मदद कर रहा है ऐसे नहीं हमारा ओंडिसी प्लेट्फॉम है यह ओनलाइन डिटेल को ज्यादा डेमोकर्टाइज ज्यादा ट्रांस्परेंट करने वाला इनोवेशन सिद्ध हो रहा है भारत ने दिखाया है कि डिजिटल इनोवेशन और डेमोक्राटिक वेल्यूज को एक्जिस्क कर सकती है भा ट्रांस्परेंट का टूल है कंट्रोल और डिविजन का नहीं